Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज की जो वर्कशीट है, वर्कशीट नंबर 13 है, साइंस सब्जेक्ट की है। ओके, ये साइंस सब्जेक्ट की आपकी वर्कशीट नंबर 13 है, 9th क्लास के लिए और इंग्लिश मीडियम की है, ठीक है। और 3 अगस्त की ये आपकी वर्कशीट है आज की। चलिए स्टार्ट करते हैं। टॉपिक रहेगा हमारा एटम एंड मॉलिक्यूल। इसके बारे में बेटा एटम्स एंड मॉलिक्यूल के बारे में हम पहले भी का एक दो वीडियो में कंप्लीट कर चुके हैं। और ये कहूँगी बेटा कि आप इसको अपनी बुक से भी पढ़ा करो तो आपको अच्छे से क्लैरिटी मिलेगी हर टॉपिक के बारे में। बुक में आपको और भी डिटेल में मिलेगा। यहाँ पर आपको एक समझाने के तौर पर मेन मेन की पॉइंट्स बताए गए हैं, वहाँ पर आपको डिटेल में मिलेगा। लेकिन पहले यहाँ से समझो और फिर वहाँ से तो आपको जो और बातें लिखी हुई हैं वहाँ पर वो भी अच्छे से समझ आएंगी, ठीक है। तो चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर फिर से जिज्ञासा और ज्ञान आपस में बातें कर रहे हैं एटम एंड मॉलिक्यूल से रिलेटेड, ठीक है। तो जिज्ञासा दीदी, ज्ञान पूछता है जिज्ञासा दीदी, if size of an atom is so small and insignificant that we can not see them, कि अगर जो एटम है वो इतना साइज उनका स्मॉल है कि हम उनको देख भी नहीं सकते, then we why should we think and care about it. तो होता है बेटा हमारा इस तरीके का नेचर कई बार कि जो चीज़ हमें दिख नहीं रही, जिससे हमें कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा, तो हम उसके बारे में क्यों सोचें। हम ऐसा सोचते हैं, तो ऐसा ही ज्ञान सोच रहा है और जिज्ञासा दीदी से पूछ रहा है। तो ज्ञान, it is because everything around us is made up of atoms. तो वो बताती है कि ज्ञान जो भी बना हुआ है हमारे चारों तरफ, एक एक छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी चीज़ें जो हैं वो सब किससे मिलकर बनी हुई हैं, एटम्स से मिलकर बनी हुई हैं। We may not be able to see them, और हम क्या होता है उनको देखने के योग्य नहीं है, हम उनको नहीं देख पाते। बट दे आर देयर, लेकिन वो फिर भी वही हैं। हमारे सोचने से थोड़ी ना होता है। जैसे कबूतर सोचता है आंखें बंद कर लूँगा तो बिल्ली चली जाएगी, लेकिन वो जाती थोड़ी है, आंखें खोलेगा तो वहीं पर ही मिलेगी वो, लेकिन वो ऐसे नहीं करता। तो हमें ऐसा नहीं करना कबूतर की तरह। तो वो बोलती है बट दे आर देयर, वो वहीं पर ही हैं, and constantly affecting whatever we do, और हमें अफेक्ट कर रही है कॉन्स्टेंटली। अगर हम बातें भी कर रहे हैं तो भी मॉलिक्यूल्स क्या हो रहे हैं एयर के, वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा रहे हैं, उसी वजह से ये साउंड प्रोड्यूस हो रही है। या हम कुछ भी काम कर रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, चल रहे हैं, तो हर जगह पर ये एटम्स जो क्या कर रहे हैं हमें अफेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। There was a scientist name John Dalton. तो एक बेटा एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम क्या था, जॉन डाल्टन। ये याद रखना इंपॉर्टेंट रहेगा इस वाले टॉपिक के लिए। Who provided the basic theory about the nature of matter. तो उन्होंने एक बेसिक थ्योरी बताई थी जो नेचर है मैटर का उसके बारे में। His theory was based on the laws of chemical combinations. तो बेटा जो उनकी थ्योरी थी वो किस पर बेस्ड थी, ये इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बन सकता है कि जो उनकी थ्योरी थी वो किस मतलब कि लॉ पर बेस्ड थी, वो थी लॉज ऑफ कॉम्बिनेशन के ऊपर बेस्ड थी। According to Dalton's atomic theory, all matters whether an element, a compound or a mixture is composed of small particles called atom. तो according to Dalton, Dalton theory, तो बेटा जो डाल्टन थे उनकी थ्योरी में उन्होंने क्या बताया कि जितने भी मैटर है, ठीक है, जितने भी और वेदर चाहे वो क्या हो, एक एलिमेंट की फॉर्म में हो वो मैटर, या एक कंपाउंड की फॉर्म में हो, या फिर मिक्सचर। तो अब ये एलिमेंट, कंपाउंड और मिक्सचर क्या है बेटा, ये एलिमेंट जो क्या होता है एक ही तरीके के एटम जिसमें होते हैं, जैसे आप सी एल टू बोल लो तो ये क्या है, एक एलिमेंट है। कंपाउंड क्या होता है बेटा, जिस जैसे कि आप एच टू और ओ, मतलब कि अलग अलग दो आपने लिए एटम्स और उससे आपका एक ये केमिकल फॉर्म हुआ, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे, कंपाउंड। और मिक्सचर क्या होता है बेटा, कंपाउंड में तो क्या होता है, इनकी जो रेशियो है वो फिक्स होता है कि एच टू के टू ही लिए जाएंगे, हाइड्रोजन के दो मॉलिक्यूल और ऑक्सीजन का एक। लेकिन जो मिक्सचर होता है बेटा उसमें हम कितना भी हो सकता है, एच थ्री ले लिया, कुछ भी ले लिया। मिक्सचर तो ऐसे होता है जैसे आप नमक और चीनी को ले लो, चाहे अब उसको एक चम्मच लो नमक को, चाहे पूरा का पूरा पैकेट ले लो, तो वो मिक्सचर है जिसमें कोई रेशियो फिक्स नहीं होता, ठीक है। तो ये होते हैं एलिमेंट, मॉलिक्यूल और मतलब एलिमेंट, कंपाउंड और मिक्सचर, ठीक है। तो सभी जो कि किसके बने हुए होते हैं बेटा, एटम्स के बने हुए होते हैं, ये उसने बोला है अपनी थ्योरी में, किसने, जॉन डाल्टन ने। अब बेटा उनके कुछ पोस्टुलेट थे डाल्टन एटॉमिक थ्योरी के, उसको डिस्कस करते हैं वो क्या हैं। तो ऑल द मैटर, सॉलिड हो, लिक्विड हो, गैस हो, is made up of very teeny particles. तो चाहे वो सॉलिड हो, लिक्विड हो, गैस हो, सभी तरीके के जो मैटर्स होते हैं वो किससे बने हुए होते हैं, बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स या कण से बने हुए होते हैं, और इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, एटम्स बोलते हैं। Atoms are the basic unit of matter. तो इसलिए बेटा एटम्स क्या बन जाएंगे, हम पहले भी पढ़ चुके अपनी वर्कशीट में, एक बेसिक यूनिट हो जाएंगे जिससे वो मिलकर बने होते हैं। यूनिट क्यों बोला गया बेटा, जैसे आप कहोगे आप, आप किसी कोई सामान लेकर आते हो मार्केट से, तो क्या करते हो, यूनिट से ही तो लेकर आते हो कि आपने वन के जी लेकर आए तो वन के जी उसकी क्या है, यूनिट है। लेकिन जो के जी हो गई वो उसकी यूनिट है। अब आगे कितना भी हो सकता है, आप टू के जी लेके आओ, टेन के जी लेके आओ या वन थाउजेंड के जी लेके आओ, ठीक है, तो यूनिट तो सेम रहेगी ना। तो एक यूनिट होती है हर चीज़ की, तो उसी यूनिट से हम जोड़ जोड़ कर बनाते हैं, वन के जी प्लस वन के जी प्लस वन के जी, हज़ार बार हम वन के जी को जोड़ेंगे तो क्या बनेगा हमारे पास, वन थाउजेंड के जी बनेगा। तो वन के जी की यूनिट को हमने जोड़ा हज़ार बार, हमें क्या मिला, वन हज़ार के जी का एक मतलब कि सामान मिला। ऐसे ही बेटा एटम्स जो होते हैं, छोटे छोटे एटम्स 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 जोड़ते जाएंगे, ठीक है, वो यूनिट्स होती हैं, एक एटम को एक यूनिट बोलेंगे, तो उन्हीं को जोड़ते जोड़ते हम कुछ भी प्रोडक्ट बना सकते हैं। जितनी भी चीज़ें बनी हुई हैं, चाहे हम आसपास चारों तरफ हम खुद भी, या कह सकते हो ये जो जहाँ पर आप बैठे होंगे, जहाँ पर चल रहे होंगे, वो सारी चीज़ें छोटे छोटे इन एटम्स को मिलाने से ही बनते हैं, ठीक है। तो ये तो एटम्स था बेटा, फर्स्ट पोस्टुलेट था। सेकंड क्या बोला उन्होंने, एटम्स आर इंडिविजिबल पार्टिकल, ठीक है। तो ये क्या है बेटा, इंडिविज मतलब कि इनको फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते, ये सबसे छोटा है। आज तो ऐसी थ्योरी आ गई है कि हम इनको आगे भी सब पार्टिकल्स में डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन उस टाइम पर जब इन्होंने अपनी ये थ्योरी दी थी उस टाइम पर एटम्स जो थे वो इंडिविजिबल माने जाते थे, ठीक है। We can not create और destroyed in a chemical reaction. तो हम बेटा एटम्स को जो केमिकल रिएक्शन में डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते और क्रिएट भी नहीं कर सकते, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। Atoms of a given element या कंपाउंड, एलिमेंट आपको पता चल गया मतलब कि सेम एलिमेंट के हो गए। कंपाउंड क्या होता है, जैसे एच टू हो गया, सी ओ टू हो गया, मतलब कि अलग अलग जो एटम्स मिलके बने, ठीक है।
आर आइडेंटिकल इन साइज, तो एटम्स जो होंगे गिवन एलिमेंट के या फिर कंपाउंड के वो आइडेंटिकल होंगे साइज में, ठीक है। तो जैसे आप मान लो कि एच टू ओ है, ठीक है, इस तरीके से एच टू ओ है, तो अब बेटा जो इसका साइज होगा कंपाउंड का वो सेम रहेगा। ऐसे ही सी एल टू है बेटा, तो सी एल टू का जो होगा वो भी साइज जो है सेम रहेगा, क्योंकि जितनी बार भी आप सी एल टू को देखोगे उसके साइज सेम रहेगा, आइडेंटिकल रहेंगे, उसके जो एटम्स है जिससे मिलकर वो बनाए वो सेम ही रहेंगे, ठीक है। जैसे आप कैसे कह सकते हो कि आपके पास क्या है, तीन चार स्क्वायर है, ठीक है, एक जैसे साइज के हैं, तो आप इनको मिलाओगे तो जित अगर आप दो मिलाओगे तो चाहे आप ये वाला मिलाओ चाहे ये वाला मिलाओ, ठीक है, सारे एक ही साइज के हैं और इनको आप मिलाओगे तो आपको सेम साइज ही मिलेगा। अब इन दोनों कॉलम में आप ये वाला रख दो चाहे ये वाला रख दो या ये वाला रख दो या ये वाला, तो साइज जो है इतना ही बनेगा, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता और इससे कम नहीं हो सकता। तो यही बोला गया है कि जो एटम्स हैं वो क्या होंगे गिवन एलिमेंट के, ठीक है, वो क्या होंगे कंपाउंड के और एलिमेंट के सेम साइज के होंगे, मास भी उनका सेम होगा और केमिकल प्रॉपर्टीज भी सेम होगी। जैसे आप वन के जी क्या लेकर आओ, कुछ फल फ्रूट लेकर आते हो, सब्जी लेकर आते हो या कुछ भी राशन का सामान लेकर आते हो, तो वो उतना ही रहेगा, उसका वेट हो गया, मास हो गया, उसका साइज जो हो गया वो सेम रहेगा, ठीक है, इस तरीके से। और अगर क्या बोला है एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट, ठीक है, तो जो एटम्स होंगे डिफरेंट एलिमेंट्स के वो क्या करेंगे, डिफरेंट मास रखेंगे और डिफरेंट केमिकल प्रॉपर्टीज़ रखेंगे। जैसे कि हमने सी एल टू ले लिया, एक, एक ओ टू ले लिया, तो जो ओ टू के हैं बेटा, क्या नाम है, ओ टू के जो एटम्स होंगे उनका साइज और केमिकल प्रॉपर्टीज़ अलग होंगी, सी एल टू की अलग होंगी। इसको ऐसे समझो कि एक तरफ तो आप क्या ले लेते हो, सोयाबीन ले लेते हो, तो वो कितनी हल्की होती हैं, तो एक किल एक के जी में कितनी सारी आएंगी, तो उनका साइज बढ़ गया। लेकिन ओ टू में आप ले लो कि आपने ले लिया कोई भी दाल ले ली, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो आपने सेब ले लिए, तो उनका साइज अलग होगा, वो थोड़ी सी क्वांटिटी वन के जी बन जाएगी। लेकिन सोयाबीन को या फिर आप कह सकते हो कुछ भी हल्की चीज़ों को मेजर करते हो उतनी ही यूनिट, तो वो क्या होती है, उनका साइज बड़ा हो जाता है, प्रॉपर्टीज़ अलग हो जाती हैं, ठीक है। तो ये बोल रहे हैं डिफरेंट होंगे तो अलग अलग हो जाएंगे उनके साइज, प्रॉपर्टी और मास। नेक्स्ट है बेटा atoms combine in fixed ratio, और एटम्स क्या होते हैं, कंबाइन होते हैं फिक्स्ड रेशो में ऑफ स्मॉल होल नंबर, और वो होल नंबर होंगे, कोई पॉइंट या डेसिमल में नहीं होते किसी भी कंपाउंड को फॉर्म करने के लिए। तो कंपाउंड हमने अभी बात की थी, आप इसको बुक से भी अच्छे से पढ़ना बेटा, और आपने इससे रिलेटेड वर्कशीट भी करी होंगी। तो कंपाउंड क्या होते हैं, जब दो तरीके के एटम्स, मतलब कि कह सकते हो एच टू ले लिया हमने, इनके एटम्स और ऑक्सीजन के ने मिलकर क्या बनाया, कंपाउंड बनाया, और फिक्स रेशियो में। अगर हमने यहाँ पर एच टू ओ टू के भी दो ले लिए तो बेटा ये वाटर नहीं मिलेगा हमें, ठीक है। हमें जो वाटर है, जल है, कब मिलेगा, जब हम ऑक्सीजन का तो एक लेंगे और एच टू के दो लेंगे, ठीक है। इनको मिलाने से ही तो मतलब कि क्या हो गया इनका रेशो। और ये नहीं कि हम ऑक्सीजन का वन पॉइंट टू ले लेंगे, तो हमें रेशो को होल नंबर में लेना है, पॉइंट में नहीं लेना, ठीक है। तो कंपाउंड को फॉर्म करने के लिए जो एटम्स होंगे वो कंबाइन होंगे एक फिक्स रेशो में और होल नंबर में होंगे, ठीक है।
पॉइंट वाले नहीं होंगे। जैसे हम कह देते हैं कि भाई वन पॉइंट टू के के जी ले लिया हमने या कुछ ले लिया, ऐसे नहीं, वन होगा, वन के जी हो सकता है, टू के जी हो सकता है, थ्री के जी, ऐसे ही यहाँ पर एक नंबर हो सकता है, एक एटम ले सकते हैं, दो ले सकते, तीन, ये नहीं कि वन पॉइंट टू एटम ले लिया, ठीक है। उम्मीद कर रही हूँ समझ में आ गया होगा अच्छे से। नेक्स्ट है बेटा जो लास्ट वो है the relative number and kinds of atom are constant in a given compound. तो अभी हमने पढ़ा जो रिलेटिव नंबर, यानी रिलेटिव नंबर क्या होता है बेटा कि दूसरे के रिस्पेक्ट में। अब ये ऑक्सीजन है, ये एच टू के रिस्पेक्ट में एक है। अगर हम, हम यहाँ पर क्या ले लें कि हम यहाँ पर एच फोर ले लें, तो यहाँ पर हमें ऑक्सीजन क्या लेना पड़ेगा, टू लेने पड़ेंगे, क्योंकि जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास वापस से एच टू आ जाएगा, तो इसको बोलते हैं रिलेटिव, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर एच टू के ज़्यादा लेंगे तो उसी जितना हम उसका ज़्यादा लेंगे उसके कंपैरिजन में ये उतना ही बढ़ जाएगा, ठीक है। यानी कि रेशियो सेम रहना चाहिए, ठीक है। हो सकता है यहाँ पर तुम क्या ले लो, एच के सिक्स ले लिए, तो ऑक्सीजन के कितने होने चाहिए बेटा, तो ऑक्सीजन के आपको क्या करना पड़ेगा, उसका हाफ लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको ऑक्सीजन के थ्री लेने पड़ेंगे, क्योंकि जब आप इसको डिवाइड करोगे तो थ्री ये वन आ जाएगा और ये थ्री टू जाए, तो टू रेशियो वन में ही रहना चाहिए कंपाउंड का जो रेशियो होगा। तो ये कांस्टेंट रहेगा, रिलेटिव नंबर क्या है, कांस्टेंट रहेगा, और जो एटम्स है वो भी कांस्टेंट रहेंगे, ठीक है। एटम्स मतलब क्या हो गए, तो दो ही एटम्स हैं, और ये क्या है, ऑक्सीजन का वन एटम है, ठीक है। तो ये थे कुछ पोस्टुलेट जो थे डाल्टन एटॉमिक थ्योरी के। अब बेटा इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। जो फर्स्ट क्वेश्चन है बहुत ही ईजी है आज की आपकी वर्कशीट। फर्स्ट क्वेश्चन है all the matters is made up of very tiny particles called. तो क्या था बेटा वो, एटम्स। तो सभी एटम्स से मिलकर बने हुए हैं जितने भी हैं। Atoms are basic unit of matter that participate in, किस में मतलब क्या करते हैं बेटा, पार्टिसिपेट करते हैं ये केमिकल रिएक्शन में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, केमिकल रिएक्शन में। यहाँ हमने अभी ऊपर पढ़ा भी था बेटा, अगर आप भूल गए हो तो यहाँ पर देख सकते हो कि ये पार्टिसिपेट करते हैं केमिकल रिएक्शंस में। ओके, ये रहा, ठीक है। अब नेक्स्ट है बेटा कि Dalton Dalton's atomic theory was based on the, तो हमने अभी ऊपर पढ़ा था, मैंने बोला भी था laws of combination, chemical combination, ठीक है, कि हम रसायनों को कितना मिला रहे हैं, कितने हाइड्रोजन के एटम्स ले रहे हैं, कितने ऑक्सीजन के ले रहे हैं, कितने क्लोरीन के, कितने कार्बन के, उस पर ये डिपेंड है कौन सी, Dalton atomic theory. In a chemical reaction atoms are neither be created और नॉट बी डिस्ट्रॉयड। हम पढ़ चुके हैं कि हम इनको केमिकल रिएक्शन में ना तो हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं और ना ही हम इनको क्रिएट कर सकते हैं, जितना है उतना ही रहेगा। क्या मीनिंग है बेटा अब इसका नाइदर क्रिएट और नाइदर डिस्ट्रॉय? इसका मीनिंग है कि जितने हमने प्रोडक्ट्स लिए, मतलब कि रिएक्टेंट लिए थे, उत्पाद लिए थे, उनसे जो हमें मिलेगा बेटा, ठीक है, प्रोडक्ट जो हमें मिलेंगे, जैसे आपने यहाँ पर क्या लिया था, एच टू लिया और ओ लिया, तो यहाँ पर ये सारे ही आएंगे, ऐसा नहीं है कि कोई इनमें से एक गायब हो जाएगा। जो रिएक्शन के पहले थे वो रिएक्शन के बाद भी रहेंगे। तो यही बोलना चाह रहे हैं कि केमिकल रिएक्शन के दौरान हम इनको ना तो क्रिएट कर सकते हैं और ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं।
अब लास्ट पूछा है बेटा, explain any three postulate of Dalton's atomic theory with example. तो आपको यहाँ पर तीन पोस्टुलेट एक्सप्लेन करने हैं विद एग्जाम्पल। तो मैंने एग्जाम्पल भी आपको काफ़ी सारे दिए और पूरे डिटेल में ये वर्कशीट समझाई है। तो यहाँ से आप बेटा कोई भी तीन पोस्टुलेट जो आपको ईजिली याद हो जाए वो लिख सकते हो, ठीक है। तो ये तो थी बेटा आज आपकी एटम्स एंड मॉलिक्यूल से रिलेटेड वर्कशीट नंबर थर्टीन। इससे पहले भी हम दो वीडियोज़ में कंप्लीट कर चुके हैं एटम्स एंड मॉलिक्यूल के, और उससे पहले भी काफ़ी वर्कशीट आई हैं इसकी बेटा, और बुक से भी आप इसको पढ़ सकते हो। तो एक एक चैप्टर को अच्छे से क्लियर करते चलो, और कोई डाउट आता है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हो, ठीक है। तो अगला टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.